हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यम शक्ति आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में आपको व्हाट्सएप के एक नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। और ये अपडेट खास करके उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है जो अपने व्हाट्सएप को अपने लैपटॉप या फिर अपने डेस्कटॉप पे यूज़ करते हैं। इस नए फीचर का नाम है मल्टी डिवाइस सपोर्ट। इस फीचर के क्या क्या एडवांटेज है, इसको कैसे यूज़ किया जा सकता है और ये फीचर आपके लिए कितना ज़्यादा यूज़फुल है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखते रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता होगा कि पहले व्हाट्सअप के अंदर एक फीचर आता था व्हाट्सअप वेब नाम का, जिसकी हेल्प से हम अपने व्हाट्सअप को अपने लैपटॉप या फिर अपने डेस्कटॉप पे यूज़ कर पाते थे। लेकिन उसमें काफ़ी सारी लिमिटेशंस होती थी, जैसे कि अगर हमारा फ़ोन अगर ऑन रहेगा और साथ ही इंटरनेट से कनेक्टेड रहेगा तभी हम अपने व्हाट्सअप वेब को यूज़ कर पाते थे। लेकिन व्हाट्सअप के इस नए फीचर मल्टी डिवाइस सपोर्ट की हेल्प से कोई भी यूज़र अपने व्हाट्सएप को मैक्सिमम चार डिवाइस पे यूज़ कर सकता है और उसके लिए उसके फ़ोन को ऑन होना या फिर इंटरनेट से कनेक्ट होना ज़रूरी नहीं है। तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर है उन लोगों के लिए जो अपने व्हाट्सएप को अपने डेस्कटॉप या फिर अपने लैपटॉप पे यूज़ करते हैं। और ये फीचर धीरे धीरे सभी व्हाट्सएप और व्हाट्सएप बिजनेस यूजर्स के लिए रोल आउट करना व्हाट्सएप ने शुरू कर दिया है। इसको यूज़ करने के लिए आपको मल्टी डिवाइस सपोर्ट का बीटा वर्जन ज्वाइन करना होगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और वहां से आपको सर्च करना है व्हाट्सअप। व्हाट्सअप सर्च करने के बाद आपका अगर whatsapp update नहीं है तो सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सअप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको अपने व्हाट्सअप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट जो दिख रहा है उस थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा लिंक डिवाइस का। और ये पहले व्हाट्सअप वेब नाम का यहाँ पे शो करता था, बट अब इसका नेम चेंज करके लिंक डिवाइस कर दिया गया है। तो लिंक डिवाइस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे दिखेगा। आपको नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा मल्टी डिवाइस बीटा, आपको मल्टी डिवाइस बीटा पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको बताया जाएगा कि आपको बीटा वर्जन मल्टी डिवाइस का क्यों ज्वाइन करना चाहिए और कुछ लिमिटेशंस भी हैं, प्राइवेसी पॉलिसीज भी हैं जो यहाँ पे आपको दिखाया गया है। तो आपको नीचे में एक ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, ज्वाइन बीटा का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको ज्वाइन बीटा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही ज्वाइन बीटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप इस मल्टी डिवाइस के बीटा वर्जन में ज्वाइन हो जाएंगे। इसके बाद अब आपको व्हाट्सएप वेब को यूज़ करने के लिए क्या करना है, बैक जाना है और उसके बाद आपको ऊपर में एक ऑप्शन दिख जाएगा लिंक ए डिवाइस, आपको लिंक ए डिवाइस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखेगा यूज़ मोबाइल डाटा, तो यूज़ मोबाइल डाटा पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से हम पहले व्हाट्सएप वेब में अपने स्कैनर को स्कैन करते थे, अपने लैपटॉप के स्कैनर को अप, अपने फ़ोन में स्कैन करते थे, सेम उसी तरह से हम इस स्कैनर को यहाँ से ऑन करके और अपने लैपटॉप में इसको स्कैन करेंगे। जैसे ही स्कैन करेंगे ये हमारे लैपटॉप के साथ कनेक्ट हो जाएगा और कनेक्ट होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर में बीटा आपको शो हो रहा है, हमारा जो व्हाट्सएप वेब है वो हमारे लैपटॉप पे खुल चुका है। और इस तरह से आप मैक्सिमम चार डिवाइस पे अपने व्हाट्सएप को खोल सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और इसके लिए आपका फ़ोन इंटरनेट से कनेक्टेड या फिर ऑन होना ज़रूरी नहीं है। तो इस वीडियो में आपने देखा कि व्हाट्सएप का मल्टी डिवाइस फीचर क्या है और कैसे हम इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आपका कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।